प्रत्व परायन स्वरूप में समवाहक के रूप में भारत की एकात्मता के भारत के वैभों के इस आटूट प्रदर्शन के आज दिन को पुरी दुनिया साक्षी हो रही है और अगर देखें तो लिश्चित तोर से जिस तरीके से प्रधानमंत्री जी पहुचे हैं कहा जा सकता है कि वह शंकर का तेज लिये आता है सत्यस्तनातन शाश्वत का वह वेग लिये आता है माथे पर अपने त्रिपुंड सजाकर जगत गुरु भारत का संदेश लिये आता है और वह संदेश है वसुधेव कुटुमबकम का वह संदेश है सर्वे भवंत सुखिना का वह संदेश है कृडवंतो विश्वमा का वो संदेश है वयम राष्टे जाग्रयाम पुरोहिता का यानि कि हम राष्ट में जागते रहें और राष्ट निर्माण में हम सनलगने रहें आज इतिहास लिखा जा रहा है सब्तु पुरियों में सरवश्रेश्ट भगवान श्रीराम की जन्मभूम अयुद्या में दिव ये संकल्प है भारत भारतियों के लिए ये संकल्प है सनातन संस्कृति के लिए ये भारत के जगत गुरु स्वरूप का भी संकल्प है और आज हम साक्षी बन रहे हैं प्रधान मंत्री साक्षी हो रहे हैं साक्षी भाव से उपस्थित हैं श्रीराम लला के बाल मूर्त वि बाद जो छे ग्रिहस्त हैं वो इस प्राणपृतिष्ठा के कारेक्रम को अपनी ओर से जिनोंने लगातार तपस्या की है भूमी पर शयन किया है बिना कोई अन्ड ग्रहन किये लगातार जब से उन्होंने प्राणपृतिष्ठा का संकल पलिया है तब से वो छेव के छेव पर वार तपस्या कर रहे हैं, आप सभी जानते हैं, कि इस वक्त प्रधान मंत्री मोदी भी पिछले 11 दुनों से तपस्या रत हैं, और उन्होंने दक्षिन भारत के अलग-अलग मंदिरों में जा करके, अपने इस भगवान शी राम, अपने इस भगवान शी शिव का दर्शन किय और शिव की बात है, तो आप देख लिजे कि जो पीछे आचार्य इस वक्त आपको दर्शन दे रहे हैं, वो काशी से पधा रहे हैं, वही काशी जो भगवान राम के सखा हैं, वही काशी जहां पर भगवान शिव, भगवान राम के स्वामी की रूप में विरास्ते हैं, व तो बताते हुए दिखाड़ा था और इस वक्त आप देखिए कि गर्वग्रे में बहुत विशिष्ट महमान प्रधान मंत्री के साथ इस वक्त RSS के प्रमुख मोहन भागवत जी भी पधार चुके हैं इस प्राणपतिष्ठा समारों में अनंत अनंत कोटी आत्माओं की भाव और मित्र ये तीनों ही संबन्द भग्मान श्रीव का भग्मान श्री राम से आदे अद्भुख्षण आपके समक्ष अद्भुख्षण योगांतिकारी च्षण इतिहास में सुरणाचरों में दर्ज होने वाला च्षण कहा जा सकता है अरुण गान पर महा प्रगतिका हमारे पुर्खों से किये गए वादों का पूर्ण होने का दिन है ये विधाता से दिये गए वचन को पूर्ण करने का दिन है ये उस शपत के पूरा होने का दिन है जब कहा गया कि जन जन के मन में राम रमे और प्राण प्राण में सीता हैं हर हिर्दय की धढकन रामाएड पगपग पर बनी पुनीता है, यदि राम नहीं है श्वासों में, तो प्राणों का घट रीता है, नरनाहर श्री पुर्शोत्तम का, हम मंदिर भव्य बनाएंगे, सौगंध राम की खाते हैं, हम मंदिर भव्य बनाएंगे, और आज सौगंध के पूरा होने का दिन है, आज विधाता से दी गई शपत का पूरा होने का दिन है, आज सदियों की आकांख्छा का पूरा होने का दिन है, आज हर्श का दिन है, आज उतकर्ष का दिन है, आज अर्चन का दिन है, वंदन का दिन है, अभिनंदन का दिन है, अरपन का दिन है, तरपन का दिन है, पुर्खों के लिए हम तरपन करते हैं इस पवित्र मास में और आज द्वादशी की तिति है। वहीं से अम्रित भी निकला आज वहीं अम्रित निकलेगा भगवान शीराम के प्रतिष्ठा के बाद आज कुर्मा वतार के इस पवित्रितिति पर जिस वक्त आज संकल्प ले रहे हैं पधान मंत्री नरेंद्रमोधी संपूर्ण राष्ट की तरफ से संपूर्ण विश्व की तरफ से भगवान शीराम की प्रतिमूर्थी में प्राण प्रतिष्ठा के स्वरूप के रूप में आज मगन है अनुमान जो की महाराजा धिराज है आज सबसे ज़्यादा प्रसंद है भगवान शीव जिनकी नगरी से पधारे ये आचारे मंत्रों 4 के बीच में संकल्प कर जा रहे हैं सपश्ट तोर पर आप देखेंगे यह जो आहवान किया चा रहा है है कि जब रगुपति राघव राजाराम पदित पावन सीता राम और राजभवान राघाों के रूप में पधारने वाले हैं वो न रगुपति है वो न राजा राम है न 되지ता पति ait हैं आज सि प्रदान मंत्री इस वक्त श्री राम लला के सामने पहुचने ही वाले हैं बहुत ही पवित्र दिन आज का और द्वादशी का दिन कल तो पूरी अयोध्या ने एकादशी की लेकिन जारह दिनों से अपने वरत के जरिये एक तपस्वी की भाहती प्रदान मंत्री मोदी ठीक उसी तरह से जैसे भगवान श्री राम ने राजा भुशेक से पहले भूमी पर शायन किया भगवान श्री राम ने राजा भुशेक स पहले जैसे अनजल का त्याग किया महर्श वसिष्ट के कहने पर उने ने सारी गत्विदियों का सारी कि अनस्या पूल का त्याग कि अन्याटन है।